तो गाइज यह हैं तो कैसे आप सब आप सब आप सब बढ़ी होगे तो गाइज अभी फिलाल हम जा रही है यहां पर केमल राइड वेगरा भी होती है अगर आपको करनी होता है आप यहां पर आ सकती है अन्द वे ओफ स्याचेन पड़ेगा हमारी गाड़ी ने तो बहुत ही जाद अच्छी परफॉर्मेंस दिया अभी तक फिलाल तो और कोई दिक्कत परशानी तो आई नहीं है और हमने जब थोड़ी जब टायरों में जब हवा भी भर ली थी बाकी और कुछ तो मेजर इस अभी तक फेस हुआ निया बाकी परफॉर्मेंस तो अच्छी है आप अच्छी है चले हैं ओलोड़ ब्रोड़ औलगट अउड़ ब्रोड़ औलगट हुआ आउज्ज था जोश जाए बासेन आई झाल झाल पिका नूस lorsquा कुछारल So guys, when we're going to Syachan Basecamp And something type will look like us crew on Syachan Basecamp यूख यूणिट से लिय खाले हैं वाइस अभी जब साड़े तीन बज रहे हैं हमने जब टोटल जब हो 1150 km जब ड्राइफ कर लिया फ्राम डेली एंड हमारा स्याचिन बेस कैम जब हो 50 km दूर है एंड ये रोड्स है रोड्स की कंडिशन तो फिर भी सही है आइस कंपेर टू अधर जगाएं तो रोड्स की कंडिशन दगाई है तो तो यहां से जब स्याचिन का एरिया जब स्टार्ट हो जाएगा एंड यहां पर जब हमारी एंट्री हो रिया आप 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 तो वृष तो दिवाले हैं जो यहां से च्टी किर मुड़ेटों है और यहां से च्रिक मुल्त होगा है बदल पर दोष के पादे तेसे ना पेन वेड़कोंस से चैशिंपरिशन का बाद आपको बाद इन प्यूटिब वेदर है और रास्ता है अब का ये वेदर के इतलाब आपको नीचांचे उना आपको पड़ीया देली बादी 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 बूरी प्रसुप कर रहा है यहां से वो थीन किलोमीटर दूर रह गया है एंड रोड बहुत ही ज्यादा ओसम मिली हमें और यहां पर मतलब वर्थ प्राइविंग थी बहुत ही ज्यादा मज़ा आया जनाने में यहां पर गाड़ी और बस फिलाल तो यह ही है व्यूटिए और गाड़ी के परफॉरमस बहुत ही जादा गजब थी एंड अमने टोटल जह वो आराउंड वेलंड़ किलोमीटर चला दिया और कोई हीटिंग इस्यू या कोई इस्यू मादला कोई इस्यू बहुत ही सही चल रहे है ना कोई लैग फील ना पुछ हुआ और मज़ाया गा यह उकल शिया और तेलेर लागे कोई है वहार कोई सही बहुत ही लागे他是जू इसमीड पीछ तो पर गाइस आप राइट ने सकते हैं यह पूरा हमारे अले-ले कंट्रीज के प्लैक्स है और अपारे आर्मी के हैं इंडिया का है और देखिए श्याचिन विदार्ट लिखा हुआ है अब यह दिखेगा यह देखिए इंडिया श्याचिन विदार्ट इस वन और सामने देखिए आप कितना प्यूटिफूल लग रहा है यह पाहड और यह वादिया यह रास्ते तो गाइस पीछे जब एक चेकपोस्ट था जहां पे जब वो मिल्टरी जब खड़ी होती है बट वहां पे जब मिल्टरी खड़ी नहीं थी और वहाई तक ही जब टूरिस्ट को जब अलाउड है तो गाइस पीछे तो कोई मिल्टरी वाले खड़े नहीं थे तो हम जब गाड़ी को जब अंदर ले आए तो गाइस यह जब वो restricted area है और यहाँ पे जब टूरिस्ट का आना भी अलाउड नहीं है और यहाँ पे जब मिल्टरी वालों की जब ट्रेनिंग भी चल रही थी और यहाँ पे जब गोलियों की sound भी आ रही थी और ये बात जब हमें नेक्स वाले चेक पोस्ट पर पता लगी तो गाइस यह हमारा सी आच्चन का बेस कैम और यह कुछ वादिया है यहां पर तो गाइस यह है सी आच्चन्स दा वर्ड हाइस बैटल फील्ड और इसका रिप्रेजेंटीशन इना मॉडल कुछ ऐसा है तो यहीं तक ही जब टूरिस्ट का आना हो सकता है एंड इसके बात जब वो चेक पोस्ट आ जाता है और फिर सारा जब वहां पे उसके आगे जब रिस्टिक्टिड एरिया है वहां पे जब कोई भी टूरिस्ट अलाउड नहीं है बट फिर भी जब हम गुज गए थे अंदर और इसमें गाइज हमारे भी कोई गलती नहीं थी हमें जब पता नहीं था कि अंदर जब नहीं जा सकते और गाइज ना ही कोई मिल्टरी ओफिसर खड़े थे जो हमें गाइड कर पाएं फिर जब हम यहां पर वापस आए फिर हमें जब यहां पर मिल्टरी ओफिसर दिखे एंड यहीं था कि जब वो अलाउट है टूरिस्ट का आना जाना और हम जब गलती से जब आगे चले गए थे तो वाइस यह सारी चीड़े मिलेंगे आपको यहां पर सियाचन बेस कैम के यहां पर तो चलो अब जब हम यहां से जब निकलते हैं तो खाइस कल का व्लॉग जो है वो आज हमारा यहां पर में एंड निकर रह आओ और हमने जब रात को अगर आपको पसंद आयो तो वीडियो पर लाइक जरू कर देना अगर चैनल पर नहीं हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना तिल देन टेक केर बाबाई एंड स्टे सेफ तो गाइस अभी लोग कर आया है